ये तो श्री राम जन भूमी का प्रशाद है इसे स्वाधिश तो क्या ही हो सकता है अभी हमें अयोध्या जी में श्री राम जन भूमी मंदिर के बिलकुल बराबर में अमावा राम मंदिर में जहां पर जितने भी लोग प्रभू श्री राम के दर्शन करने आते हैं उन सभी को निशूर्क भोजन कराये जाता है राम रसोई के नाम से आपके ठीक सामने आपको नजर आ रहा होगा तो सबसे बहले यहाँ पर यह फोम ले जाता है जिसमें आपको अपना नाम और आधार कार्ट देना होता है उसे आप यहाँ पर सब्मिट कीजिए उसके बाद आपको जाना है इधर जहाँ पर आपको निशूर्क भोजन उपलब्त कराया जाएगा और यहाँ से आप जो श्रीराम जन भूमी मंदिर बन रहा है उसका कंस्रक्शन भी देख सकते हैं तो मंदिर वही बन रहा है हम चलते हैं अंदर और आपको दिखाते हैं यहाँ का निशूर्क भोजन कैसा होता है तो देखे भक्तों के आने से पहले प्रोपर क्लीनिंग की जा रही है अच्छे से साफ सफाई करने के बाद यहाँ पर भक्तों को अंदर बुलाया जाएगा दूसरी तरफ आलू की सब्या को पहले आलू की लोकी की सब्याइगी इधर से सब्याय दी जा रही है और यहां पर आ रहा है तो दो सब्याय दी जाती है दाल दी जाती है तो इसमें कुछ आता रहता है कि यह की बार की जाएगी अपना पेट भर कितना विखा सकते हैं तो सब्जी दाल के बार देखिए पूरी आ गई है पूरी दी जा रही है और यहां पे जितना भी धर्मकार यह चल रहा है इसके लिए किसी से दान नहीं लिया जाता है सारा पतना के प्रशित महावी मंदिर है वहां से वह लोग और इसको कि यह समय क्या रहता है इसको समय 11-3 जो रहता है किस दिन बंद रहता है तो अब आप आयोध्या आ रहे हैं अब आप अमावा राम मंदिर आई यहां पे 11-3 रोज आपको भोजन मिलेगा अभी चावल आने के बाद आप पापड दिया जा रहा है पापड देने के बाद देखिए अब प्रायम्स भी दिये जा रहे हैं शुरू में मेरे को लगा था कि जैसे कहीं पे भी आप जाएंगे लंगर में लंगर में हलका फुलक आपको भोजन कराए जाता है यहां पर आप दे का प्रहें पड़िया नगा करता हूं करता हूं अपको बताएंगे प्रशाद कैसा भी हो स्वाधिश्टी लगता है और यह तो श्री राम जन्भूमी का प्रशाद है इसे तो क्या ही हो सकता है मैं अभी आप एपना बोजन ग्रेंट करता हूँ आपको अगर ये वीडियो चाहिए